Welcome back to my YouTube channel Million Vines. आज हम बात करेंगे d pharma exit exam के बारे में। ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, सभी स्टूडेंट वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। So let's play start guys. आज हम बात करेंगे pci के बिग अपडेट पर, जो कि pharmacy काउंसिलिंग इंडिया के द्वारा एग्जिट एग्जाम का नोटिफिकेशन दे दिया गया था और उस पर अब भारत सरकार ने अप्रूव कर दिया है और अब से सभी d.Pharma स्टूडेंट को एग्जिट एग्जाम देना होगा। भारत सरकार ने भारत के राजपत्र यानी द गैजेट ऑफ इंडिया पर पब्लिश कर दिया है, तो आज से एग्जिट एग्जाम लागू कर दिया गया है। अगर आप dpharmacy कर रहे हैं या स्टेट pharmacy काउंसिलिंग में रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं तो आज के बाद से आपको एग्जिट एग्जाम देना होगा। मैं इस वीडियो में एग्जिट एग्जाम की पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा, इस वीडियो में बने रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel million, Million Vines को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। देखिए, भारत सरकार का राजपत्र द गैजेट ऑफ इंडिया में बताया गया है, सभी स्टूडेंट dpharmacy स्टूडेंट को एग्जिट एग्जाम देना होगा। जैसे कि आप इस पीडीएफ में देख रहे हैं, इसमें हमें दो लैंग्वेज में डिफाइन किया गया है। मैं आपको हिंदी में ही बताना सुनिश्चित करूंगा कि जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ जाए। देखें, पढ़ते हैं हम इसके बारे में। Diploma in pharmacy exit examination आयोजित करने की योजना और परीक्षा के पाठ्यक्रम का वितरण उम्मीदवारों की जानकारी के लिए भारतीय विशेष परिषद द्वारा समय समय पर बताया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि जो भी एग्जिट एग्जाम है इसके बारे में pharmacy द्वारा समय समय पर बताया जाएगा कि कब एग्जाम होना है। फिर आगे बढ़ते हैं, उम्मीदवार प्रत्येक वर्ष दो बार आयोजित परीक्षा में बैठ सकता है। मतलब कहने का मतलब ये जो एग्जिट एग्जाम की परीक्षा होगी इसमें स्टूडेंट दो बार बैठ सकता है और उससे ज़्यादा भी बैठ सकता है। ठीक है, यह विधि निर्धारित प्रतिकरण द्वारा घोषित परीक्षा, परीक्षा कार्यक्रम के अनुसार जितनी बार आवश्यक हो एग्जिट एग्जामिनेशन दे सकता है। मतलब जितनी भी बार दिल करे इतनी बार एग्जामिनेशन दे सकता है, मगर उसको उत्तीर्ण करना होगा। परीक्षा आयोजित करने की प्रतिक्रिया के संबंध में भारतीय विशेषज्ञ परिषद द्वारा घोषित योजना के अनुसार होगी। निर्धारित प्रकरण द्वारा अभ्यर्थी को परीक्षा की तारीख और परीक्षा केंद्र का आवंटन परीक्षा केंद्रों की उपलब्धता के आधार पर किया जाएगा कि जो हमारी pharmacy है वही निर्धारित करेगी कि कब परीक्षा आपको देनी है और कहाँ पर देनी है, वो सभी आपको निर्धारित करेगी। कम से कम आप दो बार दे सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा देना चाहें तो दे सकते हैं इस एग्जिट एग्जाम को। ठीक है, हम नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। सिक्स, एग्जिट एग्जामिनेशन आयोजित करने की प्रक्रिया। देखिए, pci एग्जिट एग्जामिनेशन आयोजित करने की प्रयोजनार्थ निर्धारित प्रक्रिया के रूप में आयोजन रूप में जाने वाला प्रतिकरण स्थापित करें या किसी प्रतिकरण को निर्धारित प्रतिकरण का निर्मित करें। pci द्वारा समय समय पर निर्धारित की जाने वाली परीक्षा का संचालन करेगा। फिर हम बात करते हैं ख की, इसमें क्या क्या सब्जेक्ट आपको मिल सकते हैं।
Pharmaceutical, pharmacology, pharmacognosy, pharmaceutical chemistry, biochemistry, hospital and clinical pharmacy, pharmaceutical jurisprudence and drug store management में बहुविकल्पीय प्रश्न के तीन पेपर होंगे। स्टूडेंट, ये जो आपका एग्जिट एग्जाम होगा इसमें आपको ये सभी सब्जेक्ट के एमसीक्यूज कवर करने होंगे और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे और बहु-, बहुविकल्पीय प्रश्न के तौर पर तीन पेपर आपको देने होंगे। परीक्षा की भाषा अंग्रेजी होगी। मतलब इसमें यह भी क्लियर कर दिया गया है जो आप एग्ज़ाम, अ, एग्ज़ाम जो परीक्षा देंगे, एग्ज़ाम परीक्षा जो देंगे उसमें आपकी जो लैंग्वेज होगी वो आपकी अंग्रेजी होगी। प्रत्येक पेपर की परीक्षा तीन घंटे अवधि होगी, मतलब जो ड्यूरिंग टाइमिंग होगी पेपर की वो तीन घंटे होगी। आपको टोटल ओवरऑल थ्री पेपर देने होंगे, एक पेपर की टाइमिंग तीन घंटे होगी। और जो आपकी लैंग्वेज रहेगी, एक बार मैं फिर बता रहा हूँ, वो आपकी इंग्लिश लैंग्वेज भी रहेगी। जैसे कि आपको, जैसे आप डिप्लोमा pharmacy करते हैं तो उसमें हिंदी टू इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज कंपलसरी रहती है। इस एग्ज़ाम को देने के लिए आपकी जो लैंग्वेज रहेगी वो इंग्लिश ही रहेगी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, उम्मीदवार को केवल तभी उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा जब वह प्रत्येक पेपर में अलग से न्यूनतम पचास प्रतिशत अंक प्राप्त कर सकता है। मतलब जो तीन पेपर होंगे, हर एक पेपर का टाइमिंग जो तीन घंटे होगा, उस पेपर में कम से कम आपको पचास प्रतिशत अंक लाने अनिवार्य होंगे, तभी आपका पेपर क्वालिफाई होगा। ठीक है, घ घ हमारा अभ्यर्थी को तीनों पेपर एक ही प्रयास में उत्तीर्ण करने होंगे। देखो ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि अभ्यर्थी को तीनों पेपर एक ही प्रयास में उत्तीर्ण करने होंगे। हालांकि परीक्षा में बैठने के प्रयासों की संख्या पर कोई प्रतिबंध नहीं है, क्योंकि ये समय समय पर आपके एग्जिट एग्जाम होते रहेंगे। अगर आप उत्तीर्ण भी नहीं कर पाते हैं तो आप ट्राई करते रहना, ठीक है। अगर एक बार फेल हो गए तो फिर दोबारा भी उस एग्जाम को दे सकते हैं, बीच बीच में आपके एग्जाम कंटिन्यू चलते रहेंगे। कुल मिलाकर तीनों पेपर आपको एक ही बार क्वालिफाई करने होंगे। डे आपको सफल उम्मीदवार को नामांकन और अभ्यास के लिए पात्रता का प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा, जिससे बेसिक pharmacy के रूप में पंजीकरण के लिए राज्य विशेष परिषद द्वारा प्रस्तुत किया जाएगा। जैसे ही आप अपनी परीक्षा को क्वालिफाई करते हैं उसके द्वारा एक आपको सर्टिफिकेट दिया जाएगा। उस सर्टिफिकेट के द्वारा आप अपनी काउंसिल ऑफ pharmacy में जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और उसी के तहत आपको फिर आपको pci के द्वारा एक, अ, लाइसेंस दिया जाएगा। ठीक है, मैं एक बार फिर बता रहा हूँ कि वही स्टूडेंट पात्र होगा जो तीनों इन एग्जाम को क्वालिफाई कर लेगा, तभी वह pci उनको, अ, रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड कराएगी। ठीक है, ये दोनों लैंग्वेज में है, इसकी मैं पीडीएफ स्टूडेंट्स, अ, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वीडियो के, वहाँ से आप डाउनलोड करके इसको इजीली आप पढ़ सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Million Vines को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching guys.